तो देखिए फ्रेंड, कितने बढ़िया बढ़िया papad हमारे बने हुए हैं। छोटा सा papad है, इसको तलने पे दो गुना हो जाता है, इतना बढ़िया बनता है, इतना बढ़िया लगता है ये papad, बहुत टेस्टी लगता है। आप लोग देख सकते हैं। हेलो फ्रेंड, आज मैं आप लोगों के साथ suji ke papad की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। तो आइए इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो फ्रेंड देखिए, यहाँ पे हमने सूजी ले लिया है। तो ये बारीक वाली सूजी है और इसको हमने एक कटोरी भर के ले लिया है। ये बारीक वाली सूजी से papad बनाइए। अगर आपके पास मोटी सूजी हो तो उसको मिक्सर ग्राइंडर में डाल के ग्राइंड कर लीजिए, वो भी बारीक हो जाती है। suji ke papad बहुत ही ज़्यादा टेस्टी लगते हैं। एक बार मेरे तरीके से बना के देखिए। तो यहाँ पे हमने गैस पे कढ़ाई चढ़ा दिया है। तो जितना हमने सूजी लिया है उससे हम बहुत सारा पानी डाल देंगे, उससे ज़्यादा उसी कटोरी से। तो देखिए यहाँ पे हमने छः कटोरी पानी डाला है। चार एक कटोरी सूजी में हमने छः कटोरी पानी डाल दिया है और पानी हमारा अच्छे से बॉयल्ड हो जाएगा। मेरा पानी ज़्यादा बॉयल्ड हो गया था फ्रेंड, क्योंकि मैं रख के भूल गई थी, तो इसी वजह से ऐसा दिख रहा था। तो हम जब पानी हमारा बॉयल्ड हो जाएगा या फिर बबल्स आने लगेंगे पानी में, तो हम इसमें धीरे धीरे सूजी को डालते हुए चलाते हुए पकाएंगे। फिर हम इसमें नमक डाल देंगे। तो नमक डालने के बाद हम धीरे धीरे चलाते हुए इसको पकाएंगे, क्योंकि हम धीरे धीरे इसको धीमी आंच पे पकाएंगे। हमें बहुत आंच को तेज़ नहीं रखना है, लो टू मीडियम आंच पे हमें इसको पकाना है। इस तरह से अगर बबल्स आने लगेंगे तब समझ लीजिए कि हमारी सूजी papad के लिए तैयार हो गई है। चलाते हुए इसको हम ठंडा कर लेंगे। तो देखिए हमारी, हमें कैसे पता चलेगा कि हमारी सूजी जो है papad बनाने के लिए तैयार हो गई। इस पर हम कोटिंग करेंगे और जब कोटिंग हमारी हट जाएगी बराबर से, तब समझ लीजिए सूजी हमारी बढ़िया तैयार हो गई। और यहाँ पे हम गैस को बंद कर दिए हैं। गैस को बंद करके इसको हम ठंडा कर लेंगे अच्छे से चलाते हुए। जब मिक्सर थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब इसमें हम अजवाइन डाल देंगे। आप यहाँ पे मगरैल डाल सकते हैं, जीरा डाल सकते हैं और मिर्च भी डाल सकते हैं, लेकिन मैंने कुछ भी नहीं डाला। फिर उसके बाद जब थोड़ा ठंडा हो जाएगा तब ऊपर ले जाके इसको हम धूप में बनाएंगे। तो देखिए धूप काफ़ी हो गई थी, काफ़ी टाइम हो गया था। तो देखिए इस तरह से हम छोटा-छोटा चम्मच से डाल देंगे। फिर उसके बाद इसको हम इस तरह से चला देंगे। आप इस papad को पॉलीथीन में ही बनाइएगा, कपड़े में कभी नहीं बनाइएगा, क्योंकि कपड़े में ये चिपक जाता है। फिर उसके बाद एक आपको और एक जग तरीका बताती हूँ बनाने के लिए। तो देखिए यहाँ पे हम बैंगल से रख दिए चूड़ी। तो चूड़ी रख के चूड़ी में हम इस बैटर को थोड़ा सा डालेंगे। तो देखिए ये शेप अच्छी आ रही है चूड़ी से, तो बढ़िया बन रहा है ना, चूड़ी से शेप बढ़िया आ रही है इसकी।
फिर उसके बाद देखिए शाम हो गई, papad हमारे सूख गए हैं। तो बहुत ही अच्छी तरीके से papad हमारे सूखे हुए हैं, बहुत ही बढ़िया बने हुए हैं। तो देखिए अब हम यहाँ पे कढ़ाई चढ़ा देंगे गर्म होने के लिए। कढ़ाई हमारी गर्म हो गई है, हम इसमें तेल डाल दिए हैं। तेल गर्म हो जाएगा तब इसमें हम papad तलने के लिए तैयार हो गया है। तो देखिए कितने बढ़िया papad बन रहे हैं ना, छोटा छोटा papad है, जब तलो तो दो गुना हो जाते हैं, इतने बढ़िया papad बनते हैं ना। इस तरह से आप लोग papad बनाइए, बहुत ही टेस्टी और बहुत ही ईजी तरीका है ये, कोई इसमें ताम झाम नहीं है, बहुत अच्छे से बन जाता है। बहुत ही बढ़िया तरीका है ये papad बनाने का। तो देखिए कितने बढ़िया हमारे papad बने हुए हैं। suji ke papad खाने में इतने टेस्टी लगते हैं, बहुत ही अच्छे लगते हैं। देखिए कितना क्रिस्पी बना हुआ है, तोड़ो तो तुरंत ही इतना बढ़िया टूटता है, इतना क्रिस्पी है, बहुत ही अच्छा लगता है। तो फ्रेंड अगर वीडियो आप लोगों को पसंद आई हो आज की रेसिपी की suji ke papad की, तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हम लोग अभी अभी यूट्यूब पर आए हुए हैं, अगर आप लोग प्यारा प्यारा कमेंट करेंगे तो मोटिवेशन मिलेगा। फिर मिलेंगे, बाय।